Hello friends, नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Tricky Mart. So friends, as you can see, आज एक दिन में आपको अपर सर्किट देखने को मिल रहा है after a long lower circuit. Yes friends, as you can see, after a long lower circuit, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कंटिन्यूसली बहुत सारे, अगर आप कौन सा डेट था ये, अराउंड 31 दिसंबर के बाद जो है कंटिन्यूसली यहाँ में आपको लोअर सर्किट देखने को मिल रहा था। एंड आज की तारीख है, आज है तारीख 27 जनवरी एंड आज जो है बहुत दिनों के बाद यहाँ पर आपको जो है एक अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहा है। सो ये कौन सी कंपनी है फ्रेंड्स? Decipher lab. इससे पहले भी जो है यहाँ पर lower circuit, that means upper circuit लगा हुआ था। जैसे कि आप देखते हैं यहाँ पर अप हुआ था, फिर से डाउन, फिर से अप लगा था, फिर से डाउनफॉल, ऐसे आपको जो है यहाँ पर डाउनफॉल अप देखने को मिल रहा है। सो अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट किए हुए थे तो मैं आपको बता दूँ कि ये company is not good and healthy for the investments. So अगर आपने किसी भी टाइप का इसमें होल्डिंग रखी है अभी भी, you should get out from that stock. इसके अलावा एक और company, that is friends Aarnav fashion limited. Actually सबसे पहले जो है मैं इसी को कवर करना चाहता था, लेकिन थोड़ा बहुत जो है डेसीफर लैब के बारे में बहुत दिनों से मैंने उसके बारे में कवर नहीं किया था, that's why मुझे सबसे पहले उसे कवर करना पड़ा। So as you can see friends, Aarnav fashion limited में भी जो है आपको बहुत दिनों के बाद, एक लंबे अरसे के बाद समझ सकते हैं, कंटिन्यूसली एक लोअर सर्किट के बाद जो है आज आपको एक अपर सर्किट देखने को मिल रहा है 27 जनवरी में। अगर आप तारीख देखें यहाँ वाले तारीख को, तो अराउंड 192 30 दिसंबर के आसपास जो है फ्रेंड्स ये 200 के आसपास ट्रेड कर रहा था। एंड 30 तारीख के बाद जब से 3 तारीख, that means 2022 में जब से मार्केट खुला था, तब से जो है कंटिन्यूसली 27 तारीख तक जो है आपको यहाँ पर कंटिन्यूसली लोअर सर्किट देखने को मिला था। 26 तारीख तक, 24 25 तारीख तक, 26 तक तो बनता है, 25 तारीख तक। एंड आज अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है आपको एक अपर सर्किट देखने को मिला है। क्यों? मैं आपको बता दूं कि एक दिन या फिर दो दिन पहले जो है मैंने वीडियो भी कवर कर रखा था कि जैसा कि आप देख सकते हैं ये स्टॉक जहां से उठा था वहीं पर ऑलमोस्ट ये आ चुका था 25 जनवरी को 26 रुपये का, 76 रुपये के आसपास जो है स्टॉक आ चुका था। एंड वहाँ पर मैंने बताया था कि ऐसा लगता है कि अब जो है ये कंपनी फिर से ऊपर थोड़ा जा सकती है, अपर सर्किट आपको देखने को मिल सकता है। And the same thing happened here, as you can see यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स 5% का अपर सर्किट। ठीक है, 5 डेज की अगर बात करें तो आपको कंटिन्यूसली फ्रेंड्स लोअर सर्किट आपको यहाँ पर देखने को मिला है। अराउंड अगर आप देखें तो 53% का जो है यहाँ पर आपको डाउनफॉल देखने को मिल रहा है in the Aarnav fashion limited में। जिसने भी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया होगा, बहुत ही ख़राब भी लगता है कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स ना चाहते हुए भी ऐसे फंस जाते हैं कि वो वापस निकल भी नहीं पाते हैं। और अगर आप सोच रहे हो कि हाँ ये सही मौका है यहाँ से निकलने का, तो मैं आपको बता दूं कि ये मजबूरी है फ्रेंड्स, सही मौका नहीं है, एक मजबूरी है। जैसे कि आप देख सकते हैं लोगों ने 130, 140, 190 रुपीज़ के आसपास जो स्टॉक को बाय किया था एंड वो सेल नहीं कर पा रहे थे। एंड आज अगर आप देखोगे तो ये जो है 50% तक जो है गिर चुका है। That means कि उन्होंने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया था उससे ज़्यादा जो उनका लॉस हो चुका है। और आज अराउंड 76 रुपीज़ के आसपास जो है कंपनी आकर के आज आपको एक अपर सर्किट देखते हुए देखने को मिल रही है, जहाँ आपको एक मौका मिलता है स्टॉक को सेल करने का। So friends, ऐसा तो होता रहता है क्योंकि पेनी स्टॉक है एंड पेनी स्टॉक्स में बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। एंड ये जब से हाइप चल रहा था aarnav fashion के बारे में, मैंने स्टार्टिंग से ही सबको बताया था कि be aware from that stock and जितना जल्दी हो सके वहाँ से निकल जाओ। बट जो समझ गए वो निकल गए, और जो नहीं समझे, जिनको लगा कि वो जो हाइप है, वो जो फैक्ट न्यूज़ है वही सही है, उन्होंने इन्वेस्ट किया लॉन्ग टर्म के लिए and as you can see उनको लॉस भी हुआ अराउंड 53% तक का। ठीक है फ्रेंड्स, सो इसके बाद हम बात करने वाले हैं banas finance के बारे में। अभी जो है फिलहाल banas finance में आपको गेम होते हुए देखने को मिल रहा है। इसमें अभी और भी आने वाले दिनों में लोअर सर्किट देखने को मिल सकता है। लास्ट 5 डेज में देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर अराउंड 20% का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। 1 मंथ की अगर बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जस्ट 6 मंथ के अंदर, 1 मंथ के अंदर जो है आपको 150% तक का रिटर्न दे चुका था। लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो 20 जनवरी के बाद से जो है आज 7 दिन हो गए, अराउंड 4-5 दिन हो गए, यहाँ पर जो आपको कंटिन्यूसली जो है डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। एंड 5 दिन में 18% का डाउनफॉल। आने वाले दिनों में ये और भी नीचे गिर सकता है। ये कहाँ तक जा सकता है मैं बता दूँ आपको, यहाँ तक ये जो है डाउनफॉल होकर के नीचे तक आ सकता है। ये कितने रुपए का था? अराउंड 37 रुपीज़। जी हाँ फ्रेंड्स, अराउंड 40 रुपीज़ के आसपास ये आएगा। उसके बाद जैसा कि आपको aarnav fashion में देखने को मिलेगा या फिर उससे पहले डेसीफर में आपको देखने को मिला, सेम थिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद जो है आपको 30 to 40 या let guess 40 या 50 रुपीज़ के आसपास स्टॉक जब आ जाएगा, उसके बाद जो है चांसेस है कि आपको एक अपर सर्किट होते हुए देखने को मिल सकता है। बहुत ही बड़ी बैड न्यूज़ है। लेकिन इसके अलावा मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखी है कि कैसे आप MO order place करके banas finance को सेल कर सकते हैं। लेकिन कोई मतलब किसी किसी बंदे का सक्सेसफुली सेल हो जा रहा है MO order में एंड कोई कोई जो है सेल नहीं कर पा रहे हैं। इसके पीछे का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न है, वो परसेंटेज। कभी 5% ले लेता है, कभी 4.91%, तो कभी 4.97%। एंड आपने जो प्राइस दिया है वहाँ से अगर 5 पैसा भी ऊपर नीचे होता है तो आपका जो ऑर्डर है वो रिजेक्ट हो जाता है। सो ये एक बहुत ही गलत चीज़ है एंड सैड थिंग है for the sellers who want to sell that stock. लेकिन गलती आपकी भी है, आपने बिना फंडामेंटल एनालिसिस किए, बिना किसी रिसर्च किए, आपने जस्ट एक हाइप या फिर न्यूज़ देख करके आपने इस स्टॉक को बाई किया था। सो आज आप वही झेल रहे हो। सो फ्रेंड्स, मैंने जो 3 स्टॉक कवर किए, तीनों के तीनों पेनी स्टॉक्स थे। फिलहाल आपको लोअर सर्किट कंटिन्यूसली होते हुए देखने को मिल रहा है in the Banas finance, and जो कि ये aarnav fashion ऑलमोस्ट एक्सपीरियंस कर चुका है अपने बीते हुए कल में। एंड उससे पहले Decipher lab, yes friends, Decipher lab का भी सेम ही कहानी है। अगर आप देखोगे तो ये जो कंपनी है अराउंड 30-34 रुपये के आसपास ट्रेड कर रही थी, उससे पहले अगर देखें तो 20-25 रुपये के आसपास। अचानक से एक हाइप आता है एंड बहुत सारे न्यूज़ आते हैं, अफवाह आती है कि इसे जो है मेटावर्स का प्रोजेक्ट मिलने वाला है, Facebook की तरफ से ये मिलने वाला है, वो मिलने वाला है, बहुत कुछ मिलने वाला है। तो आप पैसा लगा लो, आपका पैसा जो है 3 गुना 4 गुना 2-3 महीने में जो है 400 रुपये तक जो है स्टॉक जा सकता है, फिर 500 रुपये तक स्टॉक जा सकता है। ऐसे ऐसे हाइप्स और न्यूज़ बनाई गए जिस वजह से बहुत सारे मासूम रिटेल इन्वेस्टर्स फंसे और उनके पैसे भी डूबे। जो मार्केट में न्यूली आए हुए थे वो भी ऐसे वीडियोस देख करके इंस्पायर हो गए और अपने पैसे को डबल ट्रिपल करने के लिए एंटर किए और आज वो लॉस पे लॉस झेल रहे हैं। सो अगर आप share market में न्यू हैं तो आपके लिए या फिर आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram चैनल का भी लिंक दिया है, वहां से जाकर आप जुड़ सकते हैं। एंड अगर कभी भी आने वाले दिनों में ऐसा कोई भी स्टॉक अचानक से आता है हाइप में, तो मैं सबसे पहले जो है Telegram चैनल पर डिस्कस करूंगा, उसके बाद आपको यूट्यूब पे एक डेडिकेटेड वीडियो देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आप मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे Facebook या फिर Instagram या फिर जीमेल के थ्रू से आप मुझे से डायरेक्टली कनेक्ट भी कर सकते हैं एंड बात कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऐसे पेनी स्टॉक्स में without research and fundamental analysis आपको स्टॉक्स बाय नहीं करना चाहिए। क्या फंडामेंटल एनालिसिस या फिर रिसर्च बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट एंड ट्रिकी होते हैं? तो फ्रेंड्स अगर ऐसा आपको लगता है तो आप सिंपली जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी वीडियो में आप जाकर के मुझे बस कमेंट कर दीजिएगा कि सर या फिर भाई या फिर डियर मुझे इस शेयर के बारे में प्लीज़ थोड़ी सी गाइड कर दो, तो I will definitely cover that stock too. ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आपको 3 स्टॉक्स मैंने कवर किए हैं एंड 3 में से 2 स्टॉक्स में लोअर सर्किट खत्म होने के बाद जो है आपको फिलहाल अपर सर्किट देखा होते हुए देखने को मिला है एंड banas finance में जो फिलहाल आपको गेम कंटिन्यू होते हुए देखने को मिला है। That means कि आने वाले दिनों में इसमें आपको और भी लोअर सर्किट होते हुए देखने को मिल सकता है। एंड तीनों कंपनीज की अगर बात करें फ्रेंड्स, तो तीनों के तीनों कंपनीज में जो है अफवाह हवाएं डाली गई थी कि decipher lab को Facebook की तरफ से मेटावर्स का प्रोजेक्ट मिलने वाला है। ठीक है, इसके अलावा aarnav fashion ltd में क्या क्या गया था कि 4-5 कंपनियां मिलने वाली है aarnav फैशन के साथ, जिससे जो है इसकी वैल्यूएशन बढ़ने वाली है एंड वैल्यूएशन बढ़ेगी तो इसके जो 3 महीने में आपको 500 रुपये का जो है रिटर्न्स, 500 एक एक शेयर जो है 500 रुपये तक जा सकता है, ऐसे आपको हाइप्स दिए गए थे। एक आपको पॉइंट शेयर करना चाहूँगा, कभी भी अगर आपको ऐसे खबरें मिलती हैं तो जब तक वो इम्प्लीमेंट ना हो तब तक आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। अब आप सोचते होंगे कि अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा तो शायद शेयर फटाक से ऊपर चला जाएगा 400 रुपये के आसपास। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है। इम्प्लीमेंट होने के बाद भी मार्केट को पसंद आ रहा है या नहीं एंड मार्केट का सिचुएशन कैसा है कैसा नहीं, ये सारे जो है फंडामेंटल्स, ये सारे पॉइंट्स भी इंडिकेशन भी मैटर करते हैं, तभी जाकर के जो है वैसे शेयर्स ऊपर या फिर नीचे जाते हैं। अगर मैं आज आपको बताऊं ICICI bank के शेयर के बारे में, तो उनके Q3 के नंबर बहुत ही अच्छे आए हुए थे, लेकिन because of market, जैसा कि आपको पता है क्रैश हो रहा था, उन ICICI bank के शेयर्स में भी आपको प्रेशर देखने को मिल रहे थे। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वैसे स्टॉक्स को पिक करना बहुत ज़्यादा बेस्ट होता है। लेकिन आप देखोगे तो Q3 के अच्छे नंबर्स के बाद भी जो है उनके शेयर्स में आपको डाउनफॉल देखने को मिला। तो डाउनफॉल देखने को मिला, फिर भी अभी एक सही मौका होता है बाय करने का। लेकिन यही मैं बता रहा हूँ आपको, जब तक कोई भी प्रोजेक्ट, कोई भी आपको न्यूज़ सुनने को मिलता है, जब तक वो इम्प्लीमेंट नहीं होता है उस स्टॉक पे, जब तक वो आज प्रैक्टिकली नहीं लागू हो जाता है, तब तक आपको ऐसे हाइप्स के भरोसे इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, banas finance के साथ भी ऐसा ही कुछ होता था। यहाँ पर ये बोला जाता है कि इनको बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मिलने वाला है। इसके अलावा क्या सुनने को मिला था कि aarnav fashion में भी जो है आपको अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिलने वाला है, फिर इसमें मर्ज होने वाला है। इसके अलावा डेसीफर में भी सेम थिंग, मैं 3-4 बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप समझ सको और आपके मन में ये सेट हो जाए कि पेनी स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कम से कम पैसे में लगाना चाहिए, कम से कम पैसे लगाना चाहिए। दूसरी बात, हाइप्स या फिर न्यूज़ के भरोसे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। तीसरी बात, जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो रिसर्च करके इन्वेस्टमेंट करो या फिर आप मुझसे सिंपली क्वारी कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप कमेंट कर दोगे या फिर वीडियो के कमेंट बॉक्स में अगर कमेंट कर दोगे तो I will try to cover that stock. आप देख लो वीडियोस, प्रीवियस वीडियोस के बहुत सारे वीडियोस जो है मैंने कमेंट के थ्रू से ही, that means कि आप लोगों के क्वारीज को ही कवर करते हुए जो है मैंने वीडियोस बनाई है। That's all friends, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और अगर आप share market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अगर आप बिगिनर हैं और कम खर्चे के साथ, तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ्रेंड्स 5 पैसा demat account का एक लिंक दे रखा है। वहाँ पर आपको ना ही एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस लगते हैं और ना ही demat account ओपनिंग चार्जेस लगता है, फ्री सब कुछ आता है। एंड जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो वहाँ जो है फ्लैट आपको 10 रुपीज़ के आसपास जो है, सॉरी 20 रुपीज़ के आसपास जो है एक Brokerage चार्जेस देना पड़ता है। उसके अलावा और कुछ खास चार्जेस नहीं होता है फ्रेंड्स। अगर आपको किसी टाइप की क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, फिर पर्सनली आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। आशा करता हूं कि अगेन आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, तब तक के लिए Jai hind, Jai Bharat and thanks for watching this video. Jai Hind.